राष्ट्र सर्वोपरि।
तो हेलो बच्चों, good afternoon. Today we are starting our NDA वाली बेटी program sponsored by Doon IDA Dehradun. So देखिए, जो भी एस्पिरेंट्स आपके हैं जो डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं नेशनल डिफेंस अकेडमी एग्जामिनेशन के लिए, वो इस वीडियो को ज़रूर देखें और इसके बाद जो है जो सीरीज़ हमारे आने वाली है उसको आप फॉलो करें। आई मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि आपका NDA का एग्जाम आराम से निकल जाएगा। नॉर्मली जो मैं आपको पढ़ाऊंगा that is the mathematics portion, और मैथ्स पोर्शन जो होता है वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होता है NDA में। तो देखिए मैथ्स पोर्शन में अगर आप देखेंगे तो आपके जो क्वेश्चंस आते हैं वो आते हैं आपके 120, और जो मार्क्स आपके जो होते हैं वो आपको मिलते हैं आपके हर क्वेश्चन पे मिलेगा आपको 2.5 नंबर। तो 300 नंबर का मैथ्स का पेपर होगा। अब 300 नंबर के पेपर में ध्यान से सुनिएगा, 120 क्वेश्चंस होंगे और जो टाइम लिमिट दी जाएगी वो दी जाएगी 2.5 घंटे, यानी कि आपका 150 मिनट। अब इस 150 मिनट्स में आपको जो है ये क्वेश्चंस करने हैं, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये एग्जामिनेशन जो नेशनल डिफेंस अकेडमी का है ये अपने आप में बहुत प्रेस्टिजियस एग्जाम है और it is conducted by the Union Public Service Commission UPSC। तो यूपीएससी ये एग्जाम कंडक्ट करवाता है तो इसकी वैल्यू खुद बढ़ जाती है, इसका लेवल ऑफ क्वेश्चंस भी बड़ा अच्छा आता है। और सेकंड थिंग मैं बता रहा हूँ, अगर आप टैक्टफुली पेपर को करते हैं, आप ईमानदारी से पेपर को करते हैं, तो आप डेफिनेटली जो है 80 से 90 क्वेश्चंस कर सकते हैं within the stipulated limit of time. तो 80 से 90 क्वेश्चंस कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि जो आप क्वेश्चंस करेंगे उसमें एरर होने की संभावना होती है, ह्यूमन एरर हो जाते हैं। जनरल स्टडीज़ में वो पोर्शन ज़्यादा बढ़ जाता है और मैथ्स में आप उसे कंट्रोल कर सकते हैं। मैथ्स में आप जो है मिनिमम लॉस पे मैक्सिमम क्वेश्चंस कर सकते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ। अच्छा देखिए, आपको देखिए जो यहाँ पढ़ाया जाएगा उसमें देखिए सबको से पहले आपको कैसे फॉलो करना है। आप सबसे पहले जो भी मैथ्स में पढ़ाऊंगा उसके वीडियो लेक्चर्स को आपको फॉलो करना है, ठीक है। आपको वीडियो लेक्चर्स को थॉरली फॉलो करना है। आप वीडियो लेक्चर्स आप आराम से फॉलो करिए। सेकंड चीज़ जो आप काम करेंगे वीडियो लेक्चर्स को फॉलो करने के बाद, सेकंड चीज़ जो आपको काम करना है वो ये करना है कि आपको प्रीवियस ईयर की किताब अपने पास रखनी है, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस रखने हैं आपको, ठीक है। कोई कहता है पेपर में क्वेश्चन रिपीट नहीं होते, भाई मैथ्स में जो है रिपीट का कोई मतलब ही नहीं है। आपको पैटर्न पता जाता है क्वेश्चंस होते कैसे हैं और आपको प्रैक्टिस के लिए नए नए क्वेश्चंस मिल जाते हैं। तो प्रीवियस ईयर करना है, टाइम हमारे पास इतना है नहीं, एक महीने का समय है। तो वीडियो लेक्चर्स, प्रीवियस ईयर्स, और तीसरी चीज़ जो आपको करनी है वो हमारे साथ प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। जो हम करवाएंगे वो करना है। तो अगर आपने ये तीन चीज़ें कर ली तो आप डेफिनेटली जो है क्वेश्चंस कर लेंगे। अच्छा, अब आपको नोटबुक में कैसे करना है ध्यान सुनिएगा। जो मैं नोटबुक बनवाऊंगा तो देखिए हर नोटबुक में आपको मैं फॉर्मूले पहले लिखवाता हूँ। तो जो मैं फॉर्मूले लिखवाऊंगा और जो मैं ट्रिक्स लिखवाऊंगा उनको आप अच्छे से जो है नोट करेंगे। एक अलग पेन रख लीजिएगा, एक रेड पेन रख लीजिएगा और एक आप रख लीजिएगा फटाफट ब्लैक पेन या ब्लू पेन।
ठीक है, जो भी आपके ट्रिक हैं आप उन्हें लिखिए और उन्हें जो है आप रेड पेन से हेडिंग डालिए प्रॉपरली, जैसे करते हैं कि ईमानदारी छोटा बच्चा जैसे करता है। हालांकि मैथ्स में ऐसा बोलते हैं कि मैथ्स में ज़रूरत नहीं है, प्रैक्टिस की होती है, पर नहीं, अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम देना चाहते हैं और आप अच्छे से एग्जामिनेशन को निकालना चाहते हैं तो थोड़ा सा आपको सीरियस होना पड़ेगा, थॉरोली आपको चीज़ों को फॉलो करना पड़ेगा। एक रेड पेन रखिए, ब्लैक पेन रखिए और जो मैं पढ़ाऊंगा उसको आप लोग जो है फॉर्मूलों को जो है आप ऐसे प्रॉपरली लिखिए और फॉर्मूले को जैसे मैंने कोई भी ट्रिक या फॉर्मूला बताया तो आपने प्रॉपरली उसे रेड पेन से ये सब आप बैकग्राउंड कर लीजिए, ठीक है। और जो भी आपका फॉर्मूला या ट्रिक है आप उसे यहाँ पे लिख लीजिए, ठीक है। और उसके बाद जो क्वेश्चंस हैं आप उन क्वेश्चंस को देखिए और बार बार क्वेश्चंस को देखिए। जैसे आज जो पढ़ाया गया तो शाम को आप सारे क्वेश्चंस को रिपीट करिए, ठीक है, ये सर ने आज क्या पढ़ाया है। इसके अलावा आप लोगों को जो है प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस हैं उनको आप थॉरली फॉलो करिए, उन क्वेश्चंस को सॉल्व करिए। अगर आपका कोई डाउट फंसता है तो आप जो है पोस्ट करिए कमेंट में और उसका सोल्यूशन मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, इस चीज़ का मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ। देखिए अब बात करते हैं पेपर के पैटर्न की। तो पेपर का पैटर्न जो है वो आपके पास आपको पता है इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ बेस पे होता है, इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के जो मैथ्स है उसके बेसिस पे होता है। और आपके जो क्वेश्चंस हैं वो स्टैंडर्ड क्वेश्चंस होते हैं, बड़े आसान क्वेश्चंस आते हैं। टॉपिक वाइज मैं आपको बताता हूँ। देखिए जैसे कॉम्प्लेक्स नंबर है, कॉम्प्लेक्स नंबर से हम लोग स्टार्ट करेंगे। कॉम्प्लेक्स नंबर में आपको क्वेश्चंस कराऊंगा, वो होता कैसे ये समझाऊंगा, ठीक है। और कॉम्प्लेक्स नंबर के आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे। कॉम्प्लेक्स नंबर करने के बाद देखिए आप जो है तीन से चार क्वेश्चन इसमें आ जाते हैं, three to four question complex number के आ जाते हैं। और जो सारे क्वेश्चन जो होते हैं वो आसान होते हैं। आप इसमें चाहें तो हंड्रेड परसेंट मार्क्स कॉम्प्लेक्स नंबर में कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आता है क्वाड्रेटिक। क्वाड्रेटिक जो है नॉर्मली डायरेक्ट नहीं आता, वो किसी ना किसी टॉपिक से आपको रिलेट करके आता है। जैसे आपके पास क्वाड्रेटिक इक्वेशन को रिलेट करेगा किसी दूसरे टॉपिक से, लाइक ट्रिग्नोमेट्री से आपको कनेक्ट कर देगा, या वो कनेक्ट कर देगा किसी और टॉपिक जैसे आपके पास एपीजीपी से कनेक्ट कर देगा, या वो हो सकता है फंक्शन से आपको कनेक्ट कर दे, क्वाड्रेटिक को फंक्शन से भी कनेक्ट कर सकता है, ठीक है। और फिर आपसे पूछेगा भैया प्रॉपर्टीज को यूज करने का, इनइक्वालिटीज से भी करवा सकता है, है ना। पीएनसी ये हम करेंगे, परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन जिसे आप लोग कहते हैं, परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशंस। तो परमुटेशन कॉम्बिनेशन की थ्योरी जो है वो उनके बीच में डिफरेंस क्या है, उसमें आपको जो है परमुटेशंस क्या है और कॉम्बिनेशन क्या है, कब पता चलेगा कि परमुटेशन लगाना है, कब पता चलेगा कॉम्बिनेशन लगाना है, किस टाइप के क्वेश्चन को कैसे करना है, ये आपको थॉरली यहाँ बताया जाएगा। इसके परमुटेशन कॉम्बिनेशन के दो सवाल आपके आ जाते हैं और दो के दो आप कर सकते हैं आराम से, ठीक है, एटलीस्ट एक तो कर ही लेंगे। कॉम्प्लेक्स नंबर, परमुटेशन कॉम्बिनेशन, इसके बाद आपके पास आता है sequence and series. Sequence and series बहुत इंपॉर्टेंट है और ये खाली जो है अलग से सीक्वेंस एंड सीरीज ना पूछेगा, कई बार ये क्या करता है किसी टॉपिक से आपको कनेक्ट कर सकता है, जैसे आपका ट्रिग्नोमेट्री से सीक्वेंस सीरीज से क्वेश्चन कनेक्ट कर देगा, या क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपको जो है सीक्वेंस सीरीज का दे देगा कि इक्वेशन बता देगा, जैसे आपके पास क्वाड्रेटिक दे देगा कि भाई ये A X square plus B X plus C है, ठीक है, और ये बोल देगा कि भाई जो ए बी सी है ना वो ए पी में है, ये बोल देगा, या दो इक्वेशन दे देगा और बोल देगा कि जो पहली वाली इक्वेशन है और दूसरी वाली इक्वेशन जो है उसके जो रूट्स हैं वो एपी में है या उसके रूट जीपी में है, तो कुछ भी इस तरह का कॉम्बिनेशन पकड़ा देगा, या ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्म में भी दे सकता है, ठीक है, जैसे कि बोलेगा tan alpha tan beta tan gamma are in AP, तो वो आपको अगर सीक्वेंस इन सीरीज के कॉन्सेप्ट जो है आपको पता होंगे, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के, ठीक है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन के और हार्मोनिक प्रोग्रेशन के, आप आराम से कर लेंगे जो यहाँ पढ़ाया जाएगा उसके हिसाब से, ठीक है। अगला आपको बहुत सड़ा हुआ टॉपिक, बहुत सिंपल टॉपिक है, दैट इज लॉग। दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन आते हैं, प्लस ये कनेक्टेड होता है क्योंकि ये बहुत सारी जगहों पे यूज होना है, कैलकुलस में भी लॉग यूज होना है, ठीक है, खुद से भी लॉग का क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, फंक्शंस में लॉग का क्वेश्चन आता है, इसकी प्रॉपर्टीज पे आ सकता है, इसके कर्व्स पे आ सकता है, तो लॉग के बारे में भी क्वेश्चंस रह जाते हैं, ठीक है। अच्छा, लॉग के बाद अगला जो चैप्टर बच्चों आपको जो कराएंगे हम लोग, लॉग लॉगरिथम करवाने के बाद जो अगला चैप्टर हम लोगों ने करवाना है वो आपके पास है मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट। अब ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बिल्कुल डायरेक्ट जो है कॉन्सेप्ट बेस्ड है, ठीक है, matrix and determinant direct concept based है। अगर आपके कॉन्सेप्ट ठीक है तो आप मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट आराम से कर लेंगे। प्लस आपने जो है इसमें ट्रिक्स, ट्रिक्स अगर आपने ट्रिक्स फॉलो करी है तो आपका काम हो जाएगा, ठीक है। जैसे आपके पास थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स है और उसका आपको इन्वर्स निकालना है, या कोई डिटर्मिनेंट है आपको सॉल्व करने को दे देगा A B C P Q जो भी है, और आपको मैं ट्रिक्स बताऊंगा इसमें कि किस तरीके से आप लोग जो है जल्दी जल्दी इस काम को कर पाएंगे, आपके मैट्रिक्स क्वेश्चंस को, डिटर्मिनेंट क्वेश्चन को जल्दी जल्दी आप कर पाएंगे, ठीक है। अगला आता है आपके पास जो टॉपिक हम करेंगे that is probability and stats, probability and stats, ठीक है बच्चों। प्रोबेबिलिटी एंड स्टैट्स और परमुटेशन कॉम्बिनेशन, ये अपने आप में ऐसे क्वेश्चंस हैं आपके आपस में प्रोबेबिलिटी और परमुटेशन कॉम्बिनेशन कनेक्टेड है, फिर प्रोबेबिलिटी और स्टैटिस्टिक्स आपस में कनेक्टेड है, ठीक है। जैसे आपके पास कई बार बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन क्वेश्चन आते हैं, स्टैटिस्टिकल प्रोबेबिलिटी क्वेश्चन आते हैं, तो वो अगर आप कर पाते हैं तो आप आराम से सोलह क्वेश्चन जो है प्रोबेबिलिटी प्लस स्टैट से कर पाएंगे। सोलह क्वेश्चन जो है मतलब आप समझ सकते हैं ट्वेंटी वन बाई सिक्स जो पेपर है, लगभग one by seventh one by six paper जो है वो आपका प्रोबेबिलिटी स्टार्ट से ही आता है, ठीक है। और इसमें आप अगर सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन भी कर पाते हैं, सोलह में से अगर आप दस या ग्यारह सवाल भी कर पाते हैं तो आपकी बहुत अच्छी एज आ जाएगी, अगर आप टाइम की कमी की वजह से पूरा नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है जी। अच्छा, अगला जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसके बारे में डिस्कस करूंगा वो आपके पास है टू डी, बहुत इंपॉर्टेंट है टू डी ज्योमेट्री। तो टू डी ज्योमेट्री आप जो है फॉलो कर सकते हैं। टू डी ज्योमेट्री में देखिए सिंपल से है, मैं आपको बहुत सारी ट्रिक्स बताऊंगा, बहुत सारी ट्रिक्स आपको मैं इसमें शेयर करूंगा, ठीक है, टू डी में। तो बिल्कुल नहीं घबराना है, आपको सिर्फ क्या करना है, हमारे साथ बने रहना है, जो चीज़ मैं बता रहा हूँ, जो थॉरोली मैंने आपको बताई बच्चों, वो आपको फॉलो करनी है, ठीक है। टू डी में हंड्रेड परसेंट मैं ट्रिक्स बताऊंगा, बिल्कुल ऐसी शानदार ट्रिक्स होंगी, चाहे वो आपके पास स्ट्रेट लाइन की हो, ठीक है, चाहे वो आपके पास सर्कल की हो, और चाहे आपके पास वो कोन, कोनिक सेक्शन की हो।
ठीक है, बहुत अच्छी मैं आपको ट्रिक्स बताऊंगा, वो ट्रिक्स जो हैं आपके क्वेश्चन को बहुत आसान कर देंगी। आप जो लंबे क्वेश्चंस होंगे वो आप बिल्कुल देख के आराम से आइडेंटिफाई कर लेंगे। तो 10 से 12 सवाल जो है इन तीनों सेक्शंस के आते हैं और 10 के 12 में से 10 सवाल तो आप कर ही सकते हैं, 8 तो आपके कर, बिल्कुल आप आराम से कर जाएंगे, जिनको आपको देखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी टू डायमेंशनल ज्योमेट्री में। ठीक है, तो आपको थोड़ा सा दिमाग को खोलना है, मतलब कहने का मतलब है कि टॉपिक की इंटरकनेक्टिविटी आपको आनी चाहिए। अगर आप टॉपिक की इंटरकनेक्टिविटी सीख गए तो आपका काम हो जाएगा। ठीक है जी, इसके अलावा थ्री डी और वेक्टर, इसमें भी मैं बता रहा हूँ थ्री डी में वेक्टर थोड़ा सा ऐसा है कि जिसमें ट्रिक्स वगैरह का ज़्यादा कॉन्सेप्ट नहीं होता, इसमें डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं जो खुद में बहुत छोटे होते हैं। ठीक है, ज़्यादा कोई इसमें ट्रिक का लेना देना नहीं है वेक्टर्स में। जैसे आपके पास यूनिट वेक्टर क्वेश्चंस हो गए या पोजीशन वेक्टर क्वेश्चंस हो गए या आपके पास स्केलर प्रोडक्ट के हो गए या डॉट आपका वेक्टर प्रोडक्ट के हो गए या ट्रिपल प्रोडक्ट के क्वेश्चन हो गए, तो आपके पास ये तो सिंपल डायरेक्शन का क्वेश्चन रहते हैं। ठीक है, या आपके पास स्केलर प्रोडक्ट के क्वेश्चन होते हैं और वो फिक्स होते हैं, या आपके पास वेक्टर प्रोडक्ट के क्वेश्चन हो गए। इन तीनों में जो है कॉन्सेप्ट बेस्ड होता है, इसीलिए बोल रहा हूँ इनको जो है आपको सिर्फ फॉर्मूले बनाने हैं, जो मैं फॉर्मूले लिखाऊंगा वो आपको करने हैं और उसी पे बेस्ड क्वेश्चन आते हैं और डायरेक्ट आपका क्वेश्चन हो जाते हैं। थ्री डी में फिर से अगेन ट्रिक का खेल है, आपका शॉर्ट मेथड लगते हैं। मैं कभी भी आ, मैं बार बार भी ट्रिक यूज़ कर रहा हूँ वर्ड, बट ट्रिक मैं कभी नहीं बताता, मैं जो बताता हूँ वो बताता हूँ शॉर्ट मेथड। तो अगर आप शॉर्ट मेथड जानते हैं बताना, अगर आप शॉर्ट मेथड चीज़ें जानते हैं तो शॉर्ट मेथड अगर आप सीख जाएंगे तो आपका काम हो जाएगा। ठीक है जी। अब बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज़ है अगली जिसके बारे में बात करने वाले हैं, दैट इज़ आपके पास एक अलजेब्रा का टॉपिक शायद बच गया था, वो मैं अलग से बता रहा हूँ, that is binomial theorem. Binomial theorem बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बाइनोमियल थ्योरम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 3 से 4 सवाल आते हैं, 3 सवाल मान लीजिए, 3 क्वेश्चंस मान सकते हैं आप आएंगे, और वो सारे ही बहुत ईजी होते हैं। मैं आपको कुछ मेथड बताऊंगा, जैसे फाइंड द टर्म, जैसे ए एक्स की power n plus B by x की पावर एम की पावर पी, बोलेगा find the term independent of x या something like that, find the term which has x square. तो मैं आपको इसमें शॉर्ट मेथड बताऊंगा। तो जो शॉर्ट मेथड होगा वो इतना शानदार होगा कि आप जो है क्वेश्चन करने में दिक्कत आने की ही नहीं, 5 पैसे की भी दिक्कत नहीं आने की। आप बिल्कुल क्वेश्चन देखेंगे, आपका आंसर आ जाएगा और आप जो है सोल्यूशन कर जाएंगे। ठीक है, अच्छा, और एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपका कोर है मैथ्स का, दैट इज ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ट्रिग्नोमेट्री को जो है आप बहुत अच्छे से ध्यान देंगे, ट्रिग्नोमेट्री को आप बहुत अच्छे से ध्यान देंगे। अगर आपने ट्रिग्नोमेट्री पे ध्यान दिया, उसके चाहे चारों टॉपिक्स में कोई भी हो जो हमारे सिलेबस में, एक तो बेसिक ट्रिग्नोमेट्री हमारे सिलेबस में है, दूसरा हमारे सिलेबस में हाइट एंड डिस्टेंस है, हाइट एंड डिस्टेंस है, ठीक है। हाइट एंड डिस्टेंस के अलावा जो हमारे पास अगली जो चीज़ है वो आपके पास है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री और प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल। अब ये जो पहले दो हैं, मतलब पहला और तीसरा जो है, पहला और तीसरा जो है, ये आपके पास आगे भी काम आएगा, प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रायंगल कहाँ काम आएगा ये आपका बच्चों, काम आएगा आगे, आगे बोले तो कैलकुलस में, ठीक है। इसके अलावा और टॉपिक्स में भी इसे कनेक्ट कर दिया जाता है, ठीक है। तो आपको जो क्वेश्चंस बताऊंगा मैं इसमें बहुत सारे आपको शॉर्ट मेथड्स बताऊंगा जिनसे आप क्वेश्चन कर पाएंगे, ठीक है, और जिस हिसाब से आप क्वेश्चन आप देखेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। तो हम जो स्पीड से काम करेंगे वो बेसिकली हमारा टारगेट ये रहेगा कि वन मिनट पर क्वेश्चन के मैक्सिमम हमारे लगे, ठीक है, वन मिनट पर क्वेश्चन। तो वन मिनट पर क्वेश्चन आप जो है आराम से पहले डेढ़ घंटे में वन पॉइंट फाइव आवर में आप करिए। तो आप अराउंड जो है टाइम पूरा वेस्ट करने के बाद में अगर मैं बताऊं तो आप साठ से सत्तर क्वेश्चन कर जाएंगे आराम, साठ से सत्तर अगर आप एवरेज स्टूडेंट हैं तो। उसके बाद आपके पास आ, आ, जो है नब्बे मिनट होते हैं एक्चुअल में डेढ़ घंटे में, ठीक है। अगर आप नहीं भी कर पाए तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा एवरेज हैं तो भी आप डेढ़ घंटे में जो है फोर्टी से फोर्टी फाइव क्वेश्चन आराम से कर जाएंगे। अब बचेगा एक घंटा, वो एक घंटे में आपको वो सवाल होंगे जो आपसे नहीं हो रहे हैं, हो सकता है वो दो मिनट का एक सवाल हो जाए। तो जो बात का एक घंटा होगा बच्चों वो होता है आपके पास साठ मिनट, और साठ मिनट में अगर आप लोग जो है आराम से थर्टी क्वेश्चन भी कर गए दो मिनट के हिसाब से, या आपने बीस भी कर लिए, तो आप जो है आराम से कट ऑफ क्लियर कर पा रहे हैं, आप पचहत्तर क्वेश्चन आराम से कर जाएंगे। और ये तब मैं बता रहा हूँ आपको, आप टाइम बहुत लेंगे, पर जो मैं अगर आपको आपने फॉलो किया, आपने मेरी चीज़ों को फॉलो किया, आपने यहाँ पे जो पढ़ाया जा रहा है वो फॉलो करा, तो मैं आपको वादा करता हूँ आपको दिक्कत आने की ही नहीं। आप इसको जो लिख के ले लीजिएगा। पेपर आज मैं आपको वादा कर रहा हूँ, पेपर होगा नवंबर में, आप पेपर खोलना, आज तो आप मेरे सामने नहीं है, है ना। तो आप जिस दिन नवंबर को होगा आप वीडियो लेक्चर जो आपने देखे होंगे उसको देख लीजिएगा और क्वेश्चन पेपर मिला लीजिएगा। अगर नहीं होगा, अगर उसमें चीज़ें नहीं होंगी तो आप मेरे को इंटिमिडेट कर सकते हैं, आप मुझे बता सकते हैं। मैं प्रॉमिस करता हूँ आज के बाद मैं कोई वीडियो अपलोड नहीं करूँगा, इस चीज़ का मैं वादा करता हूँ। मैं करने का ही नहीं जिस चीज़ को मैं ढंग से नहीं कर सकता, ठीक है। इसके अलावा आता है आपके पास कैलकुलस पोर्शन। कैलकुलस पोर्शन ये भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपके पास लिमिट, डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन, ठीक है, इसकी एप्लीकेशन, ठीक है। अब लिमिट्स में मैं कॉन्टिन्यूटी भी इंक्लूड कर रहा हूँ और डिफरेंशिएबिलिटी भी इंक्लूड कर रहा हूँ, ठीक है। और इन सबसे पहले जो एक चीज़ है वो आपके पास है फंक्शंस। फंक्शंस, फंक्शंस के बिना काम हो नहीं सकता, तो फंक्शंस हमें कैलकुलस से पहले पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। एप्लीकेशन और डेरिवेटिव, और लास्ट जो हमारे पास है एप्लीकेशन और डेरिवेटिव के बाद जो हमारा लास्ट जो चीज़ है वो आपके पास है आपका, आपके पास जो भी एप्लीकेशन में दो चीज़ें, maximum minima and increasing decreasing, maximum minima and increasing decreasing, ठीक है। और इसके बाद आपके पास है इंटीग्रल कैलकुलस। क्या आपके पास इंटीग्रल कैलकुलस, ठीक है। इसमें indefinite, definite, area under curve, ठीक है। और लास्ट जो आपके पास है डिफरेंशियल इक्वेशन। अब मैं आपको बताता हूँ, देखो इसमें जो है आपका 40 क्वेश्चन कवर होता है कैलकुलस पोर्शन में। 40 क्वेश्चन में आपको जो ट्रिक्स बताऊंगा, अगर आप फॉलो कर लेते हैं, if you follow the tricks only, definitely you will perform well और आपका बहुत अच्छा काम हो जाएगा। इस चीज़ का मैं आपको वादा करता हूँ, ठीक है। आपको सिर्फ कॉपी पढ़नी है, मैंने फिर बार बार बोल रहा हूँ, नोटबुक आप पढ़ लेते हैं तो आपका काम हो जाएगा। अगर आप ईमानदारी से मेरी बनाई हुई जो कॉपी है आप वो करके चले जाइए, प्रीवियस ईयर उसके प्रैक्टिस के लिए यूज़ कर लीजिए। अगर आपका नहीं होता है तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप मेरे को इंटिमिडेट कर देना, आप मेरे को इन्फॉर्मेशन दे देना, भाई मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा। उस चीज़ के लिए मैं कभी भविष्य में कोई वीडियो लेक्चर अपलोड नहीं करूँगा, ठीक है। तो ये बड़ी मैं आपको एक साधारण सीधे तरीके से बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैं नॉर्मली इतना ज़्यादा चीज़ों में आ, कह सकते हो एम्फेसाइज नहीं करता हूँ कि भाई ऐसा है वैसा है ना, मेरे को चीखना चिल्लाना आता है। मैं नॉर्मल जो है अपना ही काम कर रहा हूँ। मुझे लगा कि हाँ ये चीज़ें जो है कंट्रीब्यूट होनी चाहिए, तो मैं इसलिए just specially for the girls who are entering, ऐसा नहीं है कि बॉयज़ नहीं दे सकते, आप लोग भी देखिए, बॉयज़ भी बहुत ज़रूरी है देखना। तो आ, आप लोगों के लिए जो है डेफिनेटली एग्जाम में ये बहुत बेनिफिशियल होगा, ठीक है। सो uh, इस तरीके से हम लोग जो है लेक्चर स्टार्ट करेंगे पहले टॉपिक से। So that's all for today, और मैं प्रे करूंगा कि आप लोगों का पेपर बहुत अच्छा जाए और आप जो है SSB के लिए क्वालिफाई करें और भारत के फ्यूचर ऑफिसर्स बने आर्म फोर्सेस के। So that's all for today, thank you बच्चों।